हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर्शो साउल यानि साइंस एंड आर्ट आउफ लिविंग मैं हूँ आपके साथ शिखा इस कारिक्रम में हम जानकारी ले रहे हैं हार्ट केर के बारे में डॉक्टर बिमल चाजेर से जो की हार्ट केर एंड लाइफ स्टाइल एक्सपर्ट हैं य इतना important role play करता है हार्ट प्रॉब्लम्स को दूर करने में चलिए देर ना करते हुए आज जानते हैं कि प्राणायाम यानि कि अनुलोम और बिलोम की प्रकिरिया और साथ ही प्रेक्षा meditation किस तरह से फायदेमन साभित होता है हार्ट प्रॉब्लम्स को दूर करने में सावल में हम हार्ट के patience को सिखाते हैं किस तरह से वो blockage को reverse करें एक होता है prevention एक होता है reversal हम चाहते है prevention करें उसके संग reversal भी करें और इसके लिए हम लोग योग का बहुत इस्तिमाल करते हैं योग के साथ हम लोग बोलते हैं 35 मिनिट की walk होनी चाहिए तनाव कम होनी चाहिए खान पीन में zero oil और जितने भी जानवर से बनेवे खाना है non vegetarian खाना बंद होना चाहिए और दूद से बनेवे आइटम कम से कम लेना चाहिए इस के संग जो सबसे important है तनाव को कम करने के लिए हम लोग योग का इस्तिमाल करते हैं और योग में चार चीजे हम लोग सिखाते ह है एक तो सिखाते है सावल हाट exercises जो सर से पैर तक की movement होती है यह करी 10 से 12 मिनिट में complete हो जाती है और इसके बाद सावल हाट आसना यह जो exercises है यह 8 आसन होते हैं दो खड़े होके दो बैटके दो उल्टा लेटके दो सीधा लेटके यह exercises आपको हमने दिखाया पहले भी और अ फिसके बाद हम लोग चलेंगे तीसरा जो युग का बहुत काम का चीज़ है उसका नाम है प्रानायाम यह बहुत सरे तरह के होते हैं और उसने से ज्यादातर प्रानायाम हार्ट के लिए सेफ नहीं होता है जैसे कि हम लोग बोलते हैं कापाल भाती भस्तरी का यह हाट के patients क करने के लिए मना करते हैं पर हम लोग जो प्राणायाम आप से चाहते हैं उसका नाम है अनुलोम विलोम प्राणायाम इसको अल्टरनेट नोस ब्रीधिंग भी बोला जा सकता है और ये प्राणायाम का फाइदा ये है कि इसमें बहुत धीरे-धीरे स्वास अंदर जाती है बह हमारा ब्रीन को काफी oxygen पहुंशता है, पूरे हाट को oxygen पहुंशता है प्राणायाम हाट के लिए बहुत अच्छा है, मैं आपको पांच मिनिट प्राणायाम करने का असला देता हूं, प्राणायाम प्राणायाम, तो सबसे कमफर्टिबल पोस्चर हम लोग बाहनते हैं, सु वुखासंज में बैठें में हैं और देखे इस पॉष्चर पॉस्चर दोनों हाथ को दोनों तरप करके मुझ जो पहला उब्र ही और सेकेंड वी के बीच में गोल किया गया है और इस पॉस्चर में आपको बैठ ना देखे दोनों काच को दोनों तरफ करके उंगली को पहला उंगली और $ एक बीच में गोल किया गया है और इस पॉस्चर में आपको बैटना है अब जिस हाथ से प्राणायम करना है आप राइट हैंड से प्राणायम करते हैं देखें दो उंगली लीजेए अब उपपर नाख के तरप लेके जाएं और देखें थम से आप एक नाख को बन करेंगे और तीसरी उंगली से दूसरे नाख को बन करेंगे और अब देखे प्रानायम सुरू करते हैं पहले हम लोग लेंगे लेफ्ट से सांस को अंदर लेंगे अब दूसरे नाक को बन करके थम को बाहर करके थम से बाहर निकालेंगे सांस बाहर गया फिर थम बाले नाक से ही उपपर फिर से लेंगे राइट से और फिर राइट को बंद करेंगे लिफ्ट को खोल के लिफ्ट से बापस लेके आएंगे फिर से लिफ्ट से बापस लेंगे और लिफ्ट को बंद करेंगे राइट को खोल के राइट से बाहर निकालेंगे ये alternate nose breathing चलती जाए पांच मिनिट तक चलना है एक बात याद रखे इसमें कोई जर्क करने की जरूरत नहीं है कोई भी तरह की जर्क नहीं होनी चाहिए बहुत smoothly होना चाहिए और कोई आवाज भी नहीं आना चाहिए इतना smoothly आपको लगे मैं पूरा relax आप आख चाहिए बंद करके रखें आख खोले जातर आख बंद करके ये प्रानायम किया जाता है इसमें disturbance कम होती है और आपको दिखना चाहिए पूरा स्वांस अंदर जा रहा है पूरा स्वांस बाहर आ रहा है अच्छा रोकने की जरूरत नहीं है बहुत सारे लोग प्रानायम चिखाते है उसमें रोकने वाली भी बात होती है एक होता है पूरा का अंदर लेना और एक होता है रेचक बाहर निकालना प्लस बीच में कुमबग भी निकालते हैं वो कुमबग की कोई ज़रूरत नहीं है आप सिर्फ पूरा का और रेचक करते रहना है हार्ट के लिए ये प्रानायम बहुत फाइदे मन्द है और हार्ट के पेशिंट को मैं फिर से एक बार वार्णिंग देना चाहता हूं कि कपाल भाती भस्तरी का ना करें और करना भी हो तो बहुत कम स्पीड से करें जिससे कोई भी तरह से हार्ट को जर्क ना मिले आप याद रखिए हार्ट के पेशिंट को हार्ट अटेक होने के चांसे सोते हैं और उसमें हार्ट को ज्यादा जर्क नहीं दिलाया जा सकता है क्योंकि वो जो blockage के उपर एक membrane होती हो, membrane कभी भी फड़ सकती है, उसे heart attack हो सकता है, तो इसलिए मैं heart को जर्फ दिला ना नहीं चाहता हूं, आप जब भी प्रणायम करें, बहुत आराम से करें, और वस्तरी का कपाल भाती, बहुत सारे लोग मैंने देखा है, वस्तरी का कपा भी लोग प्रणायम करें, this is the best, और इसमें blood pressure भी कम होती है, इससे sugar भी कम होती है, heart के लिए भी फाइदा करता है, तो ये प्रणायम आप जरूर करें, तो ये था प्रणायम, अब हम लोग चलेंगे meditation के तरफ, meditation के लिए मैं ये बोलना चाहता हूं, meditation करते बखत, कुछ ची मेडिटेशन हैं हमारे पास, जैसे की महरशी महेश जोगी का transcendental meditation, जैसे की ओशो meditation, जैसे की स्री स्री रवी शंकर की meditation है, बाबा राम देब जी योग नीद्रा meditation सिखाते हैं, हम लोग बहुत सारे तरह के meditation के बारे में जानते हैं, सहज जोगा meditation, विश्वास meditation, मैं meditation को recommend करता हूं, कि हार्ट के लिए सबसे बढ़िया और सबसे safe, सबसे अच्छी बनी जाती है, प्रेक्षा meditation करते हैं, बहुत सारी medical research meditation पर हुई भी है, और यह देखा गया meditation पूरे body के लिए और हार्ट के लिए तो specially बहुत ही अच्छा माना जाता है, क्योंकि during meditation, हमारी breathing की speed स्टीड कम हो जाती है, During meditation हमारे heart को oxygen जादा मिलती है, During meditation हमारी cholesterol कम होती है, हमारी triglyceride कम होती है blood pressure कम होता है, अफाल मेरा sugar कम होता है, meditation से हमारा brain full relaxed में आ जाता है, हमारी emotional brain पे control हो जाती है, और यह meditation करना हमारे emotional brain को control करना यह बहुत ही जरूरी है हाट के patients के लिए क्योंकि जब भी वह rule तोड़ता है तो उसके emotional brain उससे rule तोड़वाता है जो हमारा normal brain होता है वो तो instructions correct देता है कि तेल नहीं खाओ यह तलेवे चीज नहीं खाओ पर हमारा emotional brain उस सारे resolve को तोड़ देता है और बोलता है आज आज खालो कल देखेंगे normal brain बोलता है cigarette नहीं पियो emotional brain बोलता है आज आज पीलो कोई दिक्कत नहीं होगी तो यह जो emotional brain है इसको control करने के लिए meditation बहुत ही ज़रूरी है और यह प्रेक्षा meditation यही करवाया जाता है पर meditation में चार पाँच रूल है लोग बोलते हैं डॉक्टर साब meditation करना कैसे है तो मैं आपको बता दूँ meditation करने के हमारे medical science ने जब सारे तरह के meditation को research किया तो पता चला सारे meditation करीब करीब more or less एक ही है और in fact एक Harvard mention करके Harvard medical school में थे एक बहुत बड़े scientist थे योग के बहुत बड़े scientist है उन्होंने इसके उपर पूरा research किया और उन्हेंने बुला सारे meditation सेम है और उन्हें चार चीजें बताई थी meditation में चार चीजें कभी भी आप meditation करना चाते हैं चारों चीज होनी चाहिए तो चारों चीज को समझते meditation में चार चीज होती क्या है पहला meditation का होता है posture जो meditation की posture होनी चाहिए वो ऐसी होनी चाहिए जिसमें आपको कोई भी तरह के दिमाग को ज़्यादा tension नहीं लेना हो आपका body का हर पार्ट comfortable रहना चाहिए और आपकी spine straight होनी चाहिए ज़्यादा तर meditation करवाते बखत हम लोग आपको हम दिखाएंगे किस तरह से meditation के posture होते हैं सबसे बढ़िया posture तो देखें ऐसे पदमाशन होता है पर आम आदमी अभी पदमाशन लगा नहीं पाता है उसके बाद सिद्धासन या सुखासन में बैठाया जा सकता है और यह जो posture है यह बहुत comfortable posture होता उसमें गिरने की कोई डर नहीं होती है brain full relaxed होता है देखें खड़े- continuous busy रहेगा meditation का aim है पूरा brain relaxed हो जाए और पहला काम है comfortable posture हो जाए गिरने की कोई डर ना हो तो brain आधा relaxed हो जाता है तो posture आपको best रहेगा पलाथी मार के बैठें जिसको हमारे योग के भासा में बोलते है सुखासन आजकल बहुत सारे लोग जमीन में सुखासन में बैठ नहीं बाते हो बोलते सब हमसे तो नहीं बैठा जाएगा घुटनों का problem है तो उनके लिए आजकल हम लोग और modify कियें बोलते चेयरासन या सोफासन में बैठा हूं तो इस posture में बैठ के meditation किया जा सकता है तो पहला तो हो गया posture दूसरी meditation की बहुत important चीज़ है वो है कि आपकी brain को को कोई भी तरह कि signal नहीं जाने देना है signal क्या क्या होती है देखे हमारे पांच इंद्रिया होते आपको मालूम है यह sensory organs है यह पांचो sensory organs continuously brain को disturb करता है feeding करता है तो meditation का पहला काम है कि आख को बंद कर दो तो क्या होता है आख का जो signal हो बंद हो जाता है और इसके लिए बहुत स साइलेंस लिख देते हैं और कोई भी आवाज ना हो ऐसे हॉल में meditation करने बठाते हैं दो चीज हो गई कान और आख ओफ हो गई अब आपका देखे तीन और signal जाता है तो जीब से आती है तो अगर मुह में कुछ खाना नहीं खाएंगे तो जीब की signal off हो गई और उसके बाद चौथी signal होती है टच से वो नहीं जाना चाहिए क्योंकि एक दूसरे को टच नहीं करेंगे और पांचमा सिगनल होता है जो की नाक से जाती है smell तो कोई smell नहीं होना चाहिए जहां meditation करेंगे तो यह अगर दूसरी chapter हो गई तो इसमें क्या हो गया कि आपका brain में signal जाना बंद हो गया अब एक तीसरा काम हो जाता है जैसे ही आप ऐसे करते हैं तो एक तीसरा काम हो जाता है तीसरा में क्या होता है हमारे brain अंदर से पूरा का पूरा ब्रमांड का चक्कर लगाने लगता है पूरे वर्ड का चक्कर लगा लेता है अगर आप बैठे बैठे आंग बंद कर रही है और फिर वाइब से याद आगया मेरा बेटा क्या कर रहा है बेटे से याद आगया उसका स्कूल का फीस देना है उससे याद आगया बैंक में किते पैसे उसमें याद आगया वो डॉलर का चेक डाला था उससे याद आगया वो डॉलर की चेक आई कहां से थी मेरे ब्र जरूरी है, तो meditation का पहला हो गया posture, comfortable posture होना चाहिए, दूसरा सारे signals को off करो, तीसरा हो गया passive attitude, इसको द्रस्टा भाव बोलते हैं, मतलब किसी से जुड़ो मत, दिमाग में कोई भी thought आए, उस पे जुड़ना नहीं है, उसको वैसे कब ऐसी रखना, सिर्फ देखो और जाते दो, देखो और जाने दो, उससे जुड़ना नहीं है, इसको बोलते है passive attitude, यह बहुत difficult होता है, और इसके लिए चौथा theme लाया गया है, जिसका नाम है concentration, कोई भी चीज में आप concentrate कर लो, उसको theme दिया जाता है, theme मतलब कोई भी theme दे दो, और प्रेक्षा meditation में हमने heart के लिए special theme बनाया है, और वो theme है कि blockage खुल रही है, green color लेके जाएं, और देखे blockage खुल रहा है, तो आपको पहले तो पूरे body की एक एक पार्ट को धीला करना है, मैं आपको ये करवा के दिखाऊंगा meditation पर आपको theory समझना होगा, कि आप comfortable posture में बेठी है, सारे signals कॉफ कर दीजे, कोई आवाज आवाज नहीं आना चाहिए, इसके लिए हम लोग बोलते है, meditation early morning करेंगे तो best time है, जब कोई उठावा ना हो घर पे, कोई telephone की घंटी ना बजे, कोई calling bell ना बजे, कोई आवाज ना करे, कोई traffic के signal आवाज ना आए, तो उस बकत सबसे बढ़िया time होता meditation करने का, तो heart के patient को हम बोलते हैं, दस मिनिट meditation आप जरूर करो हर दिन, और ये दस मिनिट में पहले आप बैठ जाओ, सारे signal आफ करो, और उसके बाद आप देखेंगे, आपका दिमाग इदर उदर भागता जा रहा है, अब अब दिमाग को लगाईए, पहले पूरे बाड़ी को,